लेकिन जो लोग तो बर्गर पीजा वगएरा खाना अपसंत करते हैं उन लोगों ने तो तोरी का सेवन नहीं किया होगा लेकिन जो लोग हरी सबजियां खाते हैं वो लोग तोरी का सेवन भी करते होंगे यह जो तोरई है यह श्रीर के लिए काफी फायदेमद है लेकिन हम लोग इसे सरफ एक सबजी के रूप में ही देखते हैं लेकिन आज की वीडियो को पूरा देखने के बाद आप हैरान हो जाएंगे कि एक ऐसी सबजी जिसे हम सिंपल सबजी समझते हैं उसके इतने फायदे हैं तो आप इस वीडियो को पूरा देखें क्योंकि आप में से बहुत से लोग तुरही का सेवन करते ही होंगे तो अगर आप इस वीडियो को देखेंगे तो आप समझ पाएंगे कि ये सबजी कितनी फायदेमंद है हो सकता है कि आपको इसको खाने का सही तरीका मालूम ना हो जो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते है दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि आपके दोस्तों रिष्टेदार भी स्वस्त रहें तो आप इस वीडियो को जल्दी से जल्दी उनके साथ शेयर करें इस वीडियो को शेयर करने के लिए वीडियो के नीचे इस शेयर बटन के उपर क्लिक करें और लिस्ट में वाटस्टै तो चलिए उनके बारे में आपको एक एक करके बताता हूँ सबसे बड़ा फाइदा है डाइबिटीज के मरीजों के लिए क्योंकि जिन लोगों को डाइबिटीज की प्रॉब्लम है उनके लिए काफी दिक्कत आती है उनको ये समझनी लगती कि क्या खाएं और क्या ना खाएं तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आपके या आपके नजदीक कहीं भी कोई डाइबिटीज का पेशन्ट है तो प्रियतों में इंसुलिन लेना पड़ेगा या फिर हमें दवाइबिटीज के अलावा आँखों की रोशनी को भी ये तुरई बढ़ाती है अगर आपकी आँखों की रोशनी कम है अगर आपकी आँखों के ऊपर चश्मा लग चुका है तो आप तुरई का सेवन कीजिए इ तुरई के अनदर विटामिन अिधर मात्रा में होता है इतना ही नहीं वजन को कम करने के लिए तुरई सबसे अच्छी है अगर आप वजन को कम करने के लिए बहुत कुछ कर चुके हैं एक्सराइज जिम कर चुके हैं फिर भी फायदा नहीं हो रहा तो आपको गबराने की बिल्कु ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ पर आपको कुछ भी नहीं करना पड़ेगा, बस आपको सुबह खाली पेट तुराई का जूस पीना है, अगर आप इतना एक महीना भी कर लेते हैं, तो आप देखेंगे कि 5-10 किलो वजन आपका असानी से कम हो सकता है, और अगर भी नहीं, आपका high BP हो सकता है, low BP हो सकता है, heart stroke बहुत problems हैं जो दिल को स्वस्थ ना रखने के कारण आती हैं, तो आपके दिल को स्वस्थ रखने के लिए ज़रूरी है, आपके श्रीर में cholesterol का level कम रहे, यानि कि LDL cholesterol का level कम रहे और HDL का जाधा रहे, जिसमें तुराई आपक है, यानि कि high BP की समस्या है, तो आप तुराई का juice पीजिए या तुराई की सब्जी घाए, इसका अगर आप लगातार सेवन करते रहेंगे, तो आपकी high BP की problem जड़ से खतम होगी, और future में ये problem आपको कभी भी नहीं आएगी, तो दोस्तो आज की वीडियो में इतना ही, आ आप इसमें बिल्कुल confuse ना हो, तो दोस्तो आज की वीडियो में इतना ही, अगर आपको ये वीडियो अची लगी तो लाइक करें, और मेरे चनल को सब्सक्राइब करें, धन्यवाद.